Okay, so hello everyone, welcome to the 17th lecture of SURVEYING and we were discussing about the compass SURVEYING, है ना। हम लोग है जो देख चुके थे कि मैग्नेटिक मेरिडियन क्या होता है, BEARING क्या होता है, ट्रू मेरिडियन क्या होता है, है ना, मैग्नेटिक BEARING क्या होता है, ट्रू BEARING क्या होता है। उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि BEARING को दो तरीके से हम लोग डिटरमिन कर सकते हैं, मतलब दो सिस्टम है जिसके बेसिस पे BEARING को डिटरमिन किया जाता है। फर्स्ट को बोले थे whole circle bearing system और उसके बाद हम लोग देखे थे सेकंड क्वाड्रेंटल BEARING सिस्टम। तो आज हम लोग इस पे क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि यहाँ से ऑलमोस्ट हर एग्जाम में है जो आपका विशेष करके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत पूछता है, ठीक है। तो हम लोग कुछ क्वेश्चन करेंगे, इससे कुछ है जो कंसेप्ट है जो आपका क्लियर होगा। So convert the following WCB into QB system. हमको क्या करना है, जो भी डेटा दिया हुआ है उसको किस में कन्वर्ट करना है, QB सिस्टम में कन्वर्ट करना है। तो पहला जो है आपका क्वेश्चन फर्स्ट है 10 degree 18 minute, 10 degree 18 minute, 10 degree 18 minute. So देखिए इसका बनाने का दो तरीका है, एक तो आप फार्मूला से बना सकते हैं, एक तो आप फार्मूला से बना सकते हैं, हाँ? और दूसरा क्या है, ड्राइंग से बना सकते हैं, दूसरा आप ड्राइंग से बना सकते हैं। तो हम दोनों से बताएंगे आपको। तो 10 डिग्री 18 मिनट सबसे पहले आप ड्रा कीजिए इसको, ये ईस्ट हुआ, ये नॉर्थ, ये साउथ और ये वेस्ट। ये क्या हुआ, वेस्ट हुआ। 10 डिग्री 18 मिनट किस कोऑर्डिनेट में आएगा, नॉर्थ ईस्ट कोऑर्डिनेट में आएगा। किस में आएगा, काफी केयरफुली सुनना है, काफी केयरफुली आपको सुनना है। नॉर्थ ईस्ट कोऑर्डिनेट में आएगा, है ना। तो ये जो line है 10 डिग्री 18 मिनट किस में लाई करेगा, नॉर्थ ईस्ट कोऑर्डिनेट में लाई करेगा। तो ये रहा नॉर्थ ईस्ट कोऑर्डिनेट में लाई किया, और यही एंगल आपको दिया हुआ है, ये एंगल आपका दिया हुआ है ना। ये किस सिस्टम में है, WCB में है। आपको किस में कन्वर्ट करना है, QB में। तो आपको याद होगा मैंने बताया था कि अगर फर्स्ट कोऑर्डिनेट में हो, फर्स्ट कोऑर्डिनेट में हो तो आपका WCB और QB दोनों क्या होता है, इक्वल होता है, दोनों क्या होता है, इक्वल होता है। देखिए यहाँ कोई भी line यदि नॉर्थ ईस्ट कोऑर्डिनेट में है तो QB और WCB दोनों क्या होता था, इक्वल होता था, है ना, दोनों क्या होता था, इक्वल होता था। चलिए तो क्या हो जाएगा इस केस में, इसको क्या लिखेंगे, QB में अगर कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा आंसर, डायरेक्ट आंसर लिखिए। अगर इसको लिखें तो क्या हो जाएगा, देखिए नॉर्थ से स्टार्ट हुआ है और किधर गया है, ईस्ट की ओर गया है, तो क्या लिखेंगे, एन, नॉर्थ से स्टार्ट हुआ है तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, एन, उसके बाद, उसके बाद क्या लिखेंगे आप, थीटा का वैल्यू, उसके बाद आप थीटा का वैल्यू लिखेंगे थीटा का वैल्यू लिखेंगे तो एन, उसके बाद थीटा का वैल्यू कितना है, टेन डिग्री एटीन मिनट, और किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ईस्ट में मूव कर रहा है, हाँ तो ईस्ट लिख देंगे। ये आंसर क्या, ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो गया N ten degree eighteen minute east. Now move to the second question, move to the second question. Second क्या है, सेकंड आपका है क्वेश्चन नंबर टू है 95 डिग्री 12 मिनट, 95 डिग्री 12 मिनट, ये WCB में दिया हुआ है, आपको QB में कन्वर्ट करना है, है ना। ये QB में आपको क्या करना है, कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे आप, ड्राइंग बनाएंगे। First of all you will draw drawing. क्या ड्रा करेंगे, देखिए कोऑर्डिनेट ड्रा कीजिए, ईस्ट हो गया, साउथ हो गया, नॉर्थ हो गया और ये वेस्ट हो गया, है ना, वेस्ट हो गया। तो देखिए 95 डिग्री किस कोऑर्डिनेट में आएगा, साउथ ईस्ट कोऑर्डिनेट में आएगा। किस में आएगा, साउथ ईस्ट कोऑर्डिनेट में आएगा। जो line है आपका किस में आएगा, साउथ ईस्ट कोऑर्डिनेट में आएगा। क्योंकि 95 डिग्री 90 डिग्री से बड़ा होगा, 90 डिग्री से बड़ा होगा, तो ये कहीं इधर लाई करेगा, ये line कहीं यहाँ पे लाई करेगा और यही एंगल आपको, ये एंगल दिया हुआ है, ये एंगल दिया हुआ है कितना, 95 डिग्री 12 मिनट, 95 डिग्री 12 मिनट। हमको इसको कन्वर्ट करना है किसमें, QB में, QB में। तो पीछे जाइए, देखिए यहाँ पे साउथ ईस्ट कोऑर्डिनेट में रहता है तो क्या होता है, QB बराबर एक सौ अस्सी माइनस WCB, एक सौ अस्सी माइनस WCB, है ना। लास्ट क्लास में हम लोग देख चुके थे एक सौ अस्सी माइनस WCB। चूँकि देखिए ये टोटल एंगल कितना है, ध्यान से देखिए, हमें कौन सा एंगल निकालना है, हमें चूंकि इसको QB में कन्वर्ट करना है तो ये जो line है इस line का, इस line का साउथ से क्या होगा, निकट होगा। साउथ से जो BEARING होगा क्या होगा, निकट होगा, ए यही होगा ना। ये हमें वैल्यू निकालना है, ये हमें क्या करना है, वैल्यू निकालना है, है ना, ये हमें वैल्यू निकालना है। तो ये निकालने के लिए क्या करेंगे, टोटल कितना है 180, 180 में से क्या करेंगे, इसको माइनस कर देंगे, 95 को क्या करेंगे, माइनस करेंगे। नहीं, दूसरी बात कि ए क्या है WCB और ए क्या है QB, दोनों का एडिशन कितना होगा, 180 डिग्री होगा। दोनों का एडिशन क्या होगा, 180 डिग्री होगा, है ना। नहीं, देखिए यहाँ पे लिख सकते हैं WCB plus QB plus QB किसके बराबर, यही तो QB है, ये आपका क्या है, QB है ना, ये 180 डिग्री है। हमें क्या निकालना है, हमें तो निकालना है QB। तो दिस इम्प्लाई, एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझिए, QB क्या हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस WCB। तो इससे सिंपल वे में नहीं समझाया जा सकता। तो 180 डिग्री माइनस WCB तो दिया हुआ है 95 डिग्री 12 मिनट। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो ये आंसर आ रहा है 84 डिग्री 48 मिनट, 84 डिग्री 48 मिनट, 48 मिनट। डायरेक्शन क्या होगा बताइए, साउथ से स्टार्ट हो रहा है, साउथ से स्टार्ट हो रहा है और किधर जा रहा है, ईस्ट की ओर जा रहा है, तो एस, और किधर जा रहा है, ईस्ट की ओर, तो ईस्ट, ये आंसर हो गया। मतलब S 84 degree 48 minute east, S 84 degree 48 minute east, है ना, बहुत सिंपल है। Now move to the question number third. Question number third, कोई ऐसा कंपटीशन नहीं होगा जहां पे इससे क्वेश्चन नहीं पूछता होगा, है ना। थर्ड, थर्ड दिया हुआ है आपका 225 डिग्री 30 मिनट, 225 डिग्री 30 मिनट, ये WCB में दिया हुआ है, आपको QB में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले क्या कीजिए, अंडरस्टैंडिंग, ऐसे तो डायरेक्ट आप फार्मूला से बना सकते हैं, है ना, लेकिन आपके अंडरस्टैंडिंग बेटर हो इसके लिए मैं फिगर बना देता हूँ, इसके लिए मैं फिगर बना देता हूँ। तो सबसे पहले फटाफट क्या करते हैं, कोऑर्डिनेट ड्रॉ कीजिए, कोऑर्डिनेट ड्रॉ कीजिए। ये आपका ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये नॉर्थ हो गया और ये साउथ हो गया, है ना। ये एंगल कितना है, 225 डिग्री, तो 180 डिग्री से बड़ा होगा और 270 से छोटा होगा, यानी किसमें लाई करेगा, इसमें लाई करेगा, है ना, इसमें लाई करेगा। यही आपका एंगल दिया हुआ है, क्योंकि whole circle bearing तो हमेशा किससे मेजर होता है, नॉर्थ से मेजर करते हैं, हमेशा किससे मेजर करते थे, नॉर्थ से मेजर करते थे। तो ये एंगल आपका दिया हुआ है कितना, 225 डिग्री 30 मिनट। अब बताइए QB क्या होगा, QB क्या होगा, QB तो आपका ये होगा, ये आपका QB होगा, क्योंकि साउथ से क्या होगा, स्मॉलर एंगल देगा। साउथ से जब मूव करेंगे एंगल की ओर तो क्या होगा, स्मॉलर एंगल देगा। तो हमें ये QB निकालना है और ये WCB दिया हुआ है, है ना। तो देखिए ये आपका क्या है, यही आपका QB है और ये क्या है, WCB है।
WCB है। तो अब ध्यान से यहाँ पे अगर देखिए तो अगर WCB में से ये जो WCB में से QB को घटा दें तो क्या हो जाएगा, 180 डिग्री के बराबर हो जाएगा। अरे यहाँ से स्टार्ट हुआ है और यहाँ तक गया है तो ये कितना है, ये WCB है और ये आपका QB है। तो WCB में से अगर QB माइनस कर दें तो क्या होगा, 180 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि स्ट्रेट line पे कितना एंगल बनता है, 180 डिग्री। तो क्या लिखें बताइए, हियर, हियर क्या लिखेंगे, WCB माइनस QB बराबर कितना हो गया, 180 degree. This imply, this imply QB बराबर क्या हो जाएगा बताइए, QB बराबर WCB माइनस 180 डिग्री, यही होगा ना। WCB कितना है, 225 डिग्री 30 मिनट, 225 डिग्री 30 मिनट माइनस 180 डिग्री, तो कितना हो जाएगा, इसको माइनस कीजिए, आंसर क्या होगा, आंसर आ रहा है आपका 45 डिग्री 30 मिनट, 45 डिग्री 30 मिनट। डायरेक्शन क्या होगा बताइए, साउथ से स्टार्ट हो रहा है और वेस्ट की ओर जा रहा है, तो S W S 45 degree 30 minute west है कि नहीं, S 45 degree 30 minute west, S 45 degree 30 minute west हो गया। Now move to the next one, एक क्वेश्चन और कीजिए, एक क्वेश्चन और कीजिए, एक क्वेश्चन और करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4, 4 है आपका 350 डिग्री 10 मिनट, 350 डिग्री 10 मिनट, 350 डिग्री 10 मिनट, ये WCB में दिया हुआ है, आपको क्यूब में कन्वर्ट करना है। तो इसका फिगर ड्रा कीजिए। सबसे पहले, सबसे पहले आप क्या करेंगे, फिगर ड्रा करेंगे। तो ये आपका कोऑर्डिनेट हो गया नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। आपके बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए फिगर बनाया जा रहा है, अदरवाइज कोई नीड नहीं है, है ना। 350 डिग्री 10 मिनट किसमें आएगा, फोर्थ कोऑर्डिनेट में आएगा, मतलब नॉर्थ वेस्ट कोऑर्डिनेट में आएगा, यहाँ आएगा कहीं। ये समवेयर है जो line है जो कहीं इधर लाई कर रहा होगा, line कहीं यहाँ पे लाई कर रहा है ना। तो ये एंगल आपका दिया हुआ है, ये एंगल दिया हुआ है। अब ध्यान से देखिए, एंगल दिया हुआ है 350 डिग्री 10 मिनट, टेन मिनट। और ये आपका क्या है, WCB है, किसमें दिया हुआ है, WCB में दिया हुआ है। और ये जो छोटा एंगल है यही हमें QB क्या करना है, निकालना है। ये एंगल हो जाएगा ए वाला, ये क्या होगा, QB होगा। अब ध्यान से देखिए, WCB और QB को यदि ऐड किया जाए तो कितना हो जाएगा, 360 हो जाएगा। तो फॉर्मूला तो यहीं से बना है, है ना, यहीं से बना है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, QB plus plus WCB equal to यहाँ पे कितना हो जाएगा, 360 डिग्री। तो QB बराबर क्या हो जाएगा, 360 डिग्री माइनस WCB। सबका वैल्यू पुट कर दीजिए, 360 माइनस WCB, WCB कितना दिया हुआ है, 350 डिग्री 10 मिनट, 350 डिग्री 10 मिनट। इसको जब माइनस करेंगे तो कितना आएगा, ये आ रहा है 95 डिग्री, 95 डिग्री है ना, 95 डिग्री 50, एक मिनट, 9 डिग्री 50 मिनट, कितना आ रहा है, 9 डिग्री 50 मिनट, मतलब 09 डिग्री 50 मिनट, 50 मिनट, 50 मिनट। डायरेक्शन क्या होगा, देखिए यहाँ से नॉर्थ से स्टार्ट हुआ और वेस्ट की ओर गया है, तो यहाँ पे नॉर्थ और लास्ट में क्या होगा, वेस्ट। बहुत सिंपल था, बहुत सिंपल था, है ना। तो एवरी, ऑलमोस्ट एवरी एग्जाम में है जो आपसे एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछता है, वो WCB में देगा और आपको QB में कन्वर्ट करने बोलेगा, या फिर इसका उल्टा भी दे सकता है, इसका उल्टा भी दे सकता है, तो भी हम कर लेंगे, तो भी क्वेश्चन को कर लेंगे। Now move to the next point of discussion. Our next point of discussion is, our next point of discussion is fore bearing and back bearing. अब इस कंसेप्ट को आपको काफ़ी केयरफुली है जो समझना है, क्योंकि fore bearing back bearing आज से स्टार्ट होता है तो पूरे SURVEYING में आपको ये हमेशा यूज में आएगा। जब लेबलिंग पढ़ेंगे तो वहाँ बार बार आपको fore bearing back bearing ये सब निकालना पड़ेगा, है ना। तो देखिए fore bearing सबसे पहले होता क्या है, है ना। fore bearing किसको बोलेंगे, फोर मीन्स क्या होता है पहले, और bearing मीन्स एंगल, है ना। कहता है कि Bearing of a line, bearing of a line, इसको शॉर्ट में एफ बी बोलते हैं और back bearing को शॉर्ट में क्या बोलते हैं, बी बी बोलते हैं। हाँ, bearing of a line in the direction of progress of survey, in the direction of progress of survey is called fore bearing, is called fore bearing. Bearing of a line in the direction of progress of survey is called fore bearing, is called fore bearing. नहीं समझ में आया, बहुत अच्छी बात है। अभी इसको हम क्या करेंगे, एक्सप्लेन, जब इसको फिगर बनाएँगे तो क्लियर हो जाएगा, है ना। फिगर बनाएँगे तो क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। जैसे देखिए कहता है it is always measure from north in clockwise direction. कहाँ से मेजर करेंगे, हमेशा नॉर्थ से मेजर करेंगे। किस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अभी थोड़ा सा पेशेंस रखिए, एक मिनट, अभी ड्रॉ करने जा रहे हैं। कहता है it can be expressed in WCB और QB. इसको WCB में भी एक्सप्रेस करते हैं और QB में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है। तो fore bearing तो कह रहा है कि bearing of a line in the direction of progress of survey, in the direction of progress of survey, है ना, उसको क्या बोल देंगे हम, fore bearing बोल देंगे। अभी फिगर बनाएँगे। back bearing क्या होगा, back bearing कहता है bearing of a line in the opposite direction of the progress of survey, in the opposite direction of progress of survey is called back bearing. अगर नहीं समझ में आया तो और अच्छी बात है, अभी देखते हैं क्वेश्चन फिगर बना के, है ना। सबसे पहली बात मान लेते हैं कि पॉइंट ए से आपने सर्वे वर्क स्टार्ट किया, पॉइंट ए से आपने सर्वे वर्क स्टार्ट किया, ठीक है। पॉइंट ए से आपने स्टार्ट किया है, ए क्या है, नॉर्थ है, ए नॉर्थ है, ए क्या है, साउथ है, साउथ है, ठीक है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है, ये वेस्ट है। यहाँ से आपने सर्वे वर्क स्टार्ट किया, survey line आपका कुछ इस तरह से है। चलो मैं कलर चेंज कर देता हूँ। ये आपका survey line है, ये क्या है, survey line है, ठीक है। आप पहुँच गए, ए से आपने स्टार्ट किया, कहाँ से स्टार्ट किया था, ए से स्टार्ट किया और पहुँच गए आप बी पे, आप बी पे, यहाँ पर भी नॉर्थ होगा, कहाँ पहुँच गए आप, बी पे पहुँच गए, है ना। इस पॉइंट को नाम देता हूँ बी, है ना। तो हमारा progress of survey work, progress of survey work क्या हुआ, देखिए इसको मैं दिखा रहा हूँ। प्रोग्रेस ऑफ सर्वे वर्क हुआ ए से बी की ओर। ए हमारा क्या है, प्रोग्रेस ऑफ सर्वे वर्क। नहीं, आपने ए से काम स्टार्ट किया है और किधर मूव कर रहे हैं आप, बी की तरफ मूव कर रहे हैं, बी की तरफ मूव कर रहे हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि ए जो एंगल है, ए क्या है आपका, थीटा है। ये एंगल क्या है, ये एंगल थीटा है, थीटा है, ठीक है, ये एंगल थीटा है, ये एंगल आपका थीटा है, ठीक है। दूसरी बात, ये आपका क्या है, डायरेक्शन ऑफ सर्वे वर्क है। एरो क्या दिखा रहा है, डायरेक्शन ऑफ सर्वे वर्क, लिख देता हूं, डायरेक्शन ऑफ सर्वे, ये है डायरेक्शन ऑफ सर्वे, ठीक है। अब डेफिनेशन पढ़िए, कहता है bearing of a line in the direction of progress of survey is called fore bearing, is called fore bearing. तो ये भी आपका क्या है, एक line है, ये भी क्या है, एक line है, है ना। और इसको मेजर कैसे करते हैं, it is always measure from north in clockwise direction. तो नॉर्थ से स्टार्ट किया और क्लॉकवाइज मूव कर गए, क्लॉकवाइज मूव कर गए, तो ये क्या हो गया आपका, fore bearing हो गया। ये आपका क्या हो गया, fore bearing हो गया, है कि नहीं, ये आपका fore bearing हो गया, ठीक है। अब देखिए अगर इसको हम देखें यहाँ पे, अगर इसको देखें, ठीक है, तो ये तो क्या है, बी टू ए हो जाएगा, ए क्या हो जाएगा, बी टू ए हो जाएगा। तो ये क्या देगा, ये आपको back bearing देगा, क्योंकि डेफिनेशन पढ़िए, bearing of a line in the opposite direction of progress of survey, in the opposite direction of progress of survey. A B क्या है यहाँ पे, प्रोग्रेस ऑफ सर्वे है, लेकिन यदि बी ए क्या हो जाएगा, बी ए अगर बी से ए आएँगे तो क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट हो जाएगा, यानी ए क्या देगा, back bearing देगा, ए देगा back bearing. तो हम ऐसा करते हैं, back bearing को फाई से डिनोट कर देते हैं, back bearing को किससे डिनोट कर देते हैं, फाई से डिनोट कर देते हैं, है ना, फाई से डिनोट कर देते हैं, ठीक है। तो एक बात बताइए, इस फिगर से एक कंक्लूजन क्या लिख सकते हैं, इस फिगर से हियर, यहाँ पे हियर, हियर fore bearing आपका क्या है, fore bearing है जो आपका क्या है, थीटा है। fore bearing क्या है, थीटा है।
थीटा fore bearing है, है ना, और back bearing क्या है, फाई है। back bearing क्या है, फाई है। back bearing क्या है, फाई है, ठीक है। तो थीटा और फाई में रिलेशन बता सकते हैं इस फिगर में। इस फिगर में अगर इसको हम फिगर नंबर वन दे दें, इसको मैं फिगर नंबर वन यदि दे दूं तो फिगर वन में थीटा और फाई में रिलेशन बता सकते हैं, ऑफकोर्स बता सकते हैं, ऑफकोर्स बता सकते हैं। वो कैसे, देखिए यहाँ पे देखिए ध्यान से, ये क्या है, ए एंगल थीटा है तो ये भी एंगल क्या होगा, ये भी एंगल क्या होगा, थीटा होगा। ये भी एंगल क्या होगा, थीटा होगा, है ना। ये भी एंगल क्या होगा, थीटा होगा, ठीक है। अगर ए एंगल थीटा है तो ए एंगल और ए एंगल क्या होता है, अल्टरनेट एंगल क्या होता है, बराबर होता है, तो ए एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा, है ना। ये भी एंगल थीटा होगा। चलिए मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ ग्रीन कलर से। ये भी एंगल क्या होगा, थीटा होगा। ये भी क्या होगा, थीटा होगा। तो ध्यान से देखिए, ये पूरा 180 था, ये पूरा क्या था, 180 था, है ना। और ये यहाँ से यहाँ तक कितना है, फाई है, यहाँ से यहाँ तक कितना है, फाई है, है ना। तो थीटा में यदि 180 जोड़ दें तो क्या हो जाएगा, फाई आ जाएगा, फाई आ जाएगा, है ना। यानी फाई बराबर, फाई बराबर यदि हम लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, देखिए फाई बराबर ये तो 180 हुआ, ये कितना हुआ, एक line पे कितना हुआ, 180 हुआ, 180 डिग्री प्लस क्या लिखेंगे, थीटा, प्लस क्या लिखेंगे, थीटा, थीटा, ठीक है। यानी यहाँ से कंक्लूजन क्या आ रहा है, यहाँ से कंक्लूजन आ रहा है फाई तो क्या था आपका, back bearing था, back bearing था। तो back bearing जो होता है क्या होता है, 180 degree plus fore bearing, theta क्या था, fore bearing था, fore bearing था। एक कंक्लूजन आपका ए आया, एक कंक्लूजन ए आया, ठीक है। दूसरा क्या हो सकता है बताइए, दूसरा क्या हो सकता है, ऐसा भी तो हो सकता है, ऐसा भी तो हो सकता है कि सपोज कीजिए, सपोज कीजिए ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है, ये वेस्ट है, ठीक है, बहुत अच्छा, ये वेस्ट है। यहाँ पर देखिए कलर मैं चेंज करता हूँ इसका, ये नॉर्थ हो जाएगा, ये साउथ हो जाएगा। इस बार हम ये मान के चल रहे हैं कि आपका जो सर्वे का डायरेक्शन है वो क्या है, सी से डी की ओर है। इसको मैं सी बोल रहा हूँ और इसको डी बोल रहा हूँ, इसको डी बोल रहा हूँ। और इस बार जो आप सर्वे स्टार्ट किए हैं करना, वो कुछ इस डायरेक्शन में किए हैं, इस डायरेक्शन में, सी से डी, ये हो जाएगा direction of survey, direction of survey. अब एक बात बताइए, जब आप सर्वे सी से डी की ओर कर रहे हैं तो आपका fore bearing क्या होगा, नॉर्थ से स्टार्ट होता है, तो नॉर्थ से स्टार्ट हुआ। लीजिए मैं कलर चेंज करता हूँ यहाँ पे, थोड़ा ज़्यादा क्लियर होगा। ये क्या हो जाएगा आपका, fore bearing होगा। और fore bearing को तो किससे डिनोट किए थे, थीटा से डिनोट किए थे, थीटा से डिनोट किए थे। चलिए थीटा से डिनोट किए थे fore bearing को, है ना। back bearing क्या होगा बता सकते हैं? back bearing इसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे तो ये आपका back bearing हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, back bearing हो जाएगा। इसको किससे डिनोट किए थे, इसको डिनोट किए थे फाई से, इसको डिनोट किए थे फाई से, है ना। इसको किससे डिनोट किए थे, फाई से। अब यहाँ पे देखिए, अगर ए फाई है तो क्या ए एंगल भी फाई होगा? क्या ए फाई है तो ए भी फाई होगा? ए वाला ए क्या होगा, ए भी किसके बराबर होगा, फाई के बराबर होगा। तो यहाँ पे कंक्लूजन क्या आ रहा है बताइए, यहाँ का, यहाँ कंक्लूजन आप क्या लिख सकते हैं, आप यहाँ का कंक्लूजन ए लिख सकते हैं। काफ़ी स्लो इसीलिए पढ़ा रहा हूँ कि एक बार यदि क्लियर हो जाए तो आप कभी नहीं भूलेंगे। यहाँ का कंक्लूजन क्या लिख सकते हैं, थीटा, यहाँ पे अगर लिखेंगे तो फाई बराबर क्या लिखेंगे, थीटा माइनस एक सौ अस्सी डिग्री, थीटा माइनस मतलब fore bearing माइनस एक सौ अस्सी डिग्री। अगर ये फाई निकालना है तो ये थीटा में से वन एट्टी क्या करेंगे, माइनस करेंगे, मतलब हियर, हियर फाई बराबर क्या लिखेंगे इस फिगर में, इस फिगर में, फिगर नंबर टू में, इसको मैं फिगर टू दे देता हूँ। तो फिगर टू में अगर देखें तो फाई बराबर क्या लिख सकते हैं, फाई बराबर क्या लिखेंगे बताइए, फाई बराबर लिखेंगे, फाई बराबर लिखेंगे थीटा मतलब थीटा माइनस 180 डिग्री, है ना, थीटा माइनस 180 डिग्री लिखेंगे ना, थीटा माइनस 180 डिग्री, थीटा माइनस 180 डिग्री यही लिखेंगे ना। और फाई क्या था आपका, BACK BEARING था, BACK BEARING था। और थीटा क्या था आपका, FORE BEARING था, तो FORE BEARING माइनस 180 डिग्री। इसको इक्वेशन नंबर 2 मान लीजिए, इसको इक्वेशन 2 मान लीजिए और इसको इक्वेशन 1 मान लीजिए, इसको इक्वेशन 1 मान लीजिए। तो क्या देखें, एक बार FORE BEARING में प्लस 180 ऐड करते हैं और एक बार क्या करते हैं, FORE BEARING में 180 माइनस करते हैं, 180 माइनस करते हैं, है ना। सो फिगर 1 और फिगर 2 को यदि कंक्लूड करें, फिगर 1 और फिगर 2 को कंक्लूड करें, है ना, अगर हम कंक्लूजन पे पहुँचना चाहें तो कंक्लूजन क्या हुआ, कंक्लूजन, कंक्लूजन क्या हुआ बताइए। कंक्लूजन यही हुआ ना कि जो हमारा थीटा हो, फाई होगा वो क्या होगा, फाई होगा वो होगा थीटा, फाई जो होगा वो होगा theta, theta plus minus 180 degree, है ना। और फाई क्या था, BACK BEARING था, BACK BEARING था। और थीटा क्या था, FORE BEARING था, प्लस माइनस 180 डिग्री। क्या बात है, 180 डिग्री, है ना। This is very very important, है ना, यहाँ से बहुत क्वेश्चन आता है। तो BACK BEARING बराबर फॉर्मूला बन गया FORE BEARING प्लस माइनस 180 डिग्री, है ना। दो ही केस हो सकता है ना, दो ही केस तो हो सकता है, ठीक है। तो BACK BEARING वाला क्या हो गया, FORE BEARING प्लस माइनस 180 डिग्री। अब प्लस कब लेना है, माइनस कब लेना है, है ना, प्लस कब लेना है, माइनस कब लेना है, अभी देखते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे देखिए हमारा फाइनल कंक्लूजन की क्या आया था, फाइनल कंक्लूजन आया है BACK BEARING बराबर, back bearing बराबर fore bearing plus minus 180 degree, plus minus 180 degree, है ना। अब देखिए साइन के बारे में देख लीजिए, साइन के बारे में देख लीजिए, कब पॉजिटिव लेंगे कब नेगेटिव लेंगे। तो सबसे पहली बात कि take positive, take positive, positive लेंगे when, when, when fore bearing क्या होगा, लेस देन 180 डिग्री होगा, लेस देन 180 डिग्री होगा, क्या बात है, है ना। Second, take negative, negative sign लेंगे कब, व्हेन, व्हेन जो fore bearing होगा ग्रेटर देन 180 डिग्री होगा। याद कैसे रखेंगे, याद कैसे रखेंगे, जब fore bearing 180 से कम होगा तो हमको क्या करना है, जोड़ना है, प्लस लेना है, है ना। जब fore bearing 180 से ज़्यादा होगा तो क्या करना है, हमको माइनस साइन लेना है, मतलब घटाना है, है ना, घटाना है, ठीक है, बहुत अच्छा। अब देखिए तो ये तो किस सिस्टम में हुआ, ये किस सिस्टम में हुआ, जो फार्मूला हम लिखे हैं किस सिस्टम में लिखे हैं, WCB में। ये कौन सा सिस्टम में है, अभी जो हमने फार्मूला लिखा back bearing equal to fore bearing, बच्चा लोग याद ही रखता है, fore bearing प्लस, अब कैसे फार्मूला आया अभी मैं बता दिया, 180 डिग्री। ये किस सिस्टम में आया है, ये आपका है WCB में, ये किसमें है, WCB में, whole circle bearing system में, ठीक है। लेकिन माइंड में आपका ये चल रहा होगा कि सर यदि क्वाड्रेंटल bearing में होगा तब क्या करेंगे, तब fore bearing और back bearing में रिलेशन क्या होगा, यही दिमाग में चलेगा ना। तो देखिए उसका एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, है ना। For QBS system, for QB system, for QBS, है ना, QB system, QB system में कहता है, मैं line लिखा देता हूं, इन, इन In QB system, in QB system, system the fore bearing, the fore bearing and back bearing and back bearing are, are numerically, numerically equal, numerically equal, numerically equal, equal, but, but, but opposite, opposite in sign. Sign, sign का क्या मतलब है यहाँ पे? डायरेक्शन का मतलब है। साइन मीन्स डायरेक्शन। नहीं समझ में आया? कोई बात नहीं, है ना। सपोज कीजिए, सपोज कीजिए एग्जाम्पल, सपोज कीजिए कि आपका fore bearing इधर हो गया back bearing, fore bearing में दिया हुआ है सपोज कीजिए एन थीटा ईस्ट, ऐसा कोई एंगल है, थीटा का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, एन थीटा ईस्ट, इसको किसमें कन्वर्ट करना है? back bearing में। तो क्या कहता है? न्यूमेरिकली इक्वल, मतलब थीटा तो थीटा ही होगा बट अपोजिट इन साइन, मतलब अपोजिट इन साइन का मतलब नॉर्थ की जगह पे क्या हो जाएगा? साउथ हो जाएगा, नॉर्थ की जगह पे साउथ हो जाएगा, और थीटा तो थीटा ही रहेगा, और ईस्ट की जगह पे क्या हो जाएगा? वेस्ट हो जाएगा। ये तो बहुत सिंपल है सर, ये तो बहुत सिंपल है, है कि नहीं? न्यूमेरिकली इक्वल मतलब थीटा का वैल्यू तो सेम होगा, सिर्फ साइन अपोजिट हो जाएगा, नॉर्थ का साउथ हो गया और ईस्ट का वेस्ट हो गया। एक एग्जांपल और ले लेते हैं। सपोज कीजिए कि fore bearing में दिया हुआ जो bearing है वो है S, S, S theta, S theta W, इसको आप एस थीटा डब्ल्यू दिया हुआ है, इसको आपको कन्वर्ट करना है back bearing में, है ना। तो इस केस में back bearing क्या हो जाएगा? साउथ को क्या लिख देंगे? नॉर्थ, थीटा तो थीटा ही होगा, और वेस्ट क्या हो जाएगा? ईस्ट। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, है ना। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, है ना। क्या हो गया? न्यूमेरिकली सेम हो गया और डायरेक्शन क्या हो गया? अपोजिट हो गया। डायरेक्शन क्या हो गया? अपोजिट हो गया, है कि नहीं। तो ये तो था आपका fore bearing और back bearing के बारे में, है ना।
नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है determination of included angle from the bearing. आपका BEARING दिया हुआ रहेगा दो line का और उसके बीच का एंगल आपको निकालना होगा, उसको क्या बोलेंगे, इंक्लूडेड एंगल, है ना। ये हमारा रहेगा डिस्कशन ऑफ नेक्स्ट क्लास, ठीक है। तो अब क्लास है जो आपका रेगुलराइज हो जाएगा, है ना, क्योंकि जो भी एग्जामिनेशन ड्यूटी था वो ओवर हो चुका है, तो अब क्लास आपका रेगुलर होगा, है ना। सो सही तरीके से समझिए, एक बार पढ़िए, सही तरीके से पढ़िए, है ना, और इसको कॉपी में नोट कीजिए, क्योंकि आपको जब रिवाइज करना होगा तो आपका एक अपना हाथ से लिखा हुआ नोटबुक होना चाहिए, है ना, नोटबुक होना चाहिए। और किसी भी कंपटीशन में सक्सेस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही होता है कि जब कोई सब्जेक्ट हम पढ़ा रहे होते हैं तो उस समय जब खास करके आप लोग पहली बार पढ़ रहे होते हैं तो उसको आप क्या कीजिए, केयरफुली है जो डिटेल में पढ़िए, केयरफुली एक बार आप सही से यदि पढ़ लेते हैं तो फिर आपको बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती। क्वेश्चन जो भी आए कंपटीशन में, सेमेस्टर में, सारा क्वेश्चन आप इजीली कर देंगे, है ना। So this is all about today session. Thank you for watching, all the best, जय हिंद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।